घर, ये हमारे लिए सिर्फ जार दिवारे ही नहीं है, ये हमारी खुशियों का पता और ठिकाना भी है। हम अपने लिए और अपनी आने वाली पेडियों के लिए घर बनाते हैं। लेकिन इस बीच हम उस घर को भूल जाते हैं, जिस पर हम सदियों से अपना जीवन जी रहे हैं। प्रक्रती, जी हाँ, यही नाम है हमारे उस घर का, जिसे हम रोज, खुद, बरबाद करने पर तुले हुए हैं। संसाधनों का खनन कर, पर्यावरण को नुकसान पहुँचा कर, अपनी जिम्मेदारियों से भाग कर, लेकिन अब वक्त आ गया है कि हम अपनी जिम्मेदारी को समझें और रिसाइकलिंग को अपना आएं। क्योंकि अभी नहीं, तो कभी नहीं। और अगर आप खुद को बदल कर, जिम्मेदार बनना चाहते हैं, तो फिर SMC और SGPPL की मुहिम का हिस्सा बनें। जो Construction and Demolition Waste Recycling को एक नई दिशा दे रहे हैं। SMC के साथ अपने Collaboration के तहट SGPPL, CND Waste को रिसाइकल कर हमारे बहतर भविश्य की नीव रख रहा है। उनसे Pever Blocks, Interlocking Blocks, Curbing Furniture और दूसरी अन्य चीजें भी बनाई जा रही हैं। जिनका उपयोग कर हम विलुप्तिकी कादार पर खड़े प्राकृतिक संसाधनों को खत्म होने से बचा सकते हैं। साथ ही हमारे जल स्रोथों को भी CND Waste के खत्रों से बचाया जा सकता है। सबसे महत्वपून बात ये है कि हैं इंडिया की पहली ऐसी टेक्नॉलोजी है जो 100 प्रतिशत इको फ्रेंडली है और जो 95 प्रतिशत तक वाटर रिसाइकलिंग करने में कारगर है। और तो और इसे मुबाइल एप्लिकेशन के साथ भी जोड़ा गया है। जिसका उप्योग कर आप C&D वेस्ट के निप्टारे के लिए कंपनी को इनफाउम कर सकते हैं। आपके रिक्वेस्ट मिले के 24 गंटे के भी तरही उस वेस्ट को रिसाइकल के लिए भेज दिया जाता है। अगर जो पूरे सुरत भर का C&D वेस्ट रिसाइकल किया जाए, तो प्लांट अपनी फुल केपैसिटी पर काम करेगा, जिसकी वज़े से हम हर साल 6 एकर तक जमीन बचा सकते हैं, जिसकी कीमत करीब 150 करोड तक की हो सकती है। और उसके साथ साथ हम 9100 गिगा जूस तक एनरजी भी बचा सकते हैं, और करीब 500 टन्स काबन डायोकसाइड उटसरजन होने से रोग सकते हैं। C&D Waste Processing Management Facility, जो एक green facility है, उसको डेवलप किया गया है। यह जो प्रोजेक्ट है सूरत मुनस्पल कॉर्परेशन और HGPPL, PPP के धोरण के उपर इस प्लांट को बसा गया है। और यह जो C&D Waste का, Debris का जो बहुत बड़ा एक समस्या होता है कोई भी शहर में, खास करके construction activities के कारण इसका बहुत अच्छा processing ना हो, कि disposal ना हो, बड़ ट्रिट्मेंट के बाद इसका अच्छे जो eco-friendly products हैं उसका उप्योग हो। सूरत एक ऐसा सहर है, जहां 300 TPD वाला इस प्लांट से, सिर्फ मिनिस्ट्री ऑफ अर्बन अफेर्स और मिनिस्ट्री ऑफ एन्वानमेंट और फॉरेस्ट यह दोनों मिनिस्ट्री का सेयुक्त रूप से एक बहुत अच्छा काम जो सूरत में हो रहा है, 300 tons per day का जो प्लांट रखा गया है, जो C&D वेस्ट प्रोसेसिंग है, इस से सूरत को एक एज मिला है, और इस C&D वेस्ट प्लांट से, जो एको फ्रेंडली प्रड़क्ट्स यूज होते हैं, जो बहार आते हैं, उसको हम दूसरे अलग-अलग प्रोजेक्स में उसको उप्योग भी हम लोग करते हैं कि हमारा एर क्वालिटी अच्छा हो, डस्ट फ्री सिटी हो, पुरे भारत में वान अव दो क्लिनेस्ट सिटी के हिसाब से जाना जाता है, इसके कारण भविश्य में हमारे नागरिकों को बहुत अच्छा बहतर कल मिलने वाला है। सूरत को C&D Waste मुक्त बनाते हैं और सूरत को स्वच्छता की दिशा में एक कदम और आगे बढ़ाते हैं।